हाँ जी देखिएगा, तो थोड़ी अभी क्लास स्टार्ट होने में देरी हो गई क्योंकि कंटेंट जो है इंटरनेट की वजह से वो अभी तक अपडेट नहीं हो पाया था, बट दूसरे वे में उस कंटेंट को ला करके आपके सामने क्लासेस स्टार्ट करने जा रहा हूं। तो जैसा कि इनकम डिटर्मिनेशन में हमने देखा कि कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स और जो टर्म्स हैं वो हमने डिस्कस ऑलरेडी पिछली क्लासेस तक हमने कर लिया। और नेशनल इनकम इक्विलिब्रियम क्या होता है, aggregate demand और एग्रीगेट सप्लाई अप्रोच और सेविंग एंड इन्वेस्टमेंट अप्रोच, ये दोनों टॉपिक हमने अच्छे से कवर कर लिए हैं। अब सवाल यह है कि इसमें से आपके एग्जाम्स में लास्ट क्लास में कवर हो गया है टॉपिक, अब क्वेश्चंस ये है कि इसमें से आपके एग्जाम्स में क्वेश्चंस किस तरीके से पूछे जाते हैं और कुछ नए क्वेश्चंस किस तरीके से हैं, ये सवाल है। तो सीधा अब हम शिवदास का जो है टेन ईयर, उसमें से अब हम इस टॉपिक को पूरा का पूरा कवर करने जा रहे हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम्स में कुछ इस तरीके से पूछा जाता है, explain the concept of APC and APS, MPC and MPS, how are these ratios interrelated. तो सबसे पहले क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर यही है कि कंसेप्ट बताइए आप एपीसी। तो आप देखिएगा अपना आंसर किस तरीके से करेंगे। ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूं, मैं उतना डिटेल में नहीं जाऊंगा कि एपीसी क्या होता है, प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम दो टाइप्स की होती हैं, मैं उस पर बात नहीं करूंगा क्योंकि ऑलरेडी मैंने बता दिया है आपको। आपको एग्जाम्स में आंसर किस तरीके से करना है मैं वो चीज समझा रहा हूं आपको, ठीक है। तो सबसे पहले जैसा आप यहाँ पर ये क्या, क्या कहते हैं, average propensity to consume APC के बारे में। जनरली एपीसी के बारे में मैंने आपको बताया था कि जो हमारी नेशनल इनकम है उसका उस जब नेशनल इनकम आता है तो ऑब्वियसली हम उसमें से क्या करते हैं, कंजम्पशन करते हैं और रेस्ट ऑफ पार्ट सेविंग कर लेते हैं। तो जो मेरा कंजम्पशन हुआ है वो मेरे नेशनल इनकम का कितना पोर्शन है, इस चीज को हम क्या बोलते हैं, एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम। तो एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम क्या है, average propensity to consume APC और average propensity to consume refer to the ratio of the consumption over income. देखिए कंजम्पशन और इनकम का क्या रेशियो है, इस रेशियो को हम क्या बोलते हैं, एपीसी बोलते हैं। क्लियर है? The quotient which is the obtained by dividing the total consumption expenditure by the total income is called average propensity to consume. इसका क्या मतलब है बच्चे, जैसे मान लीजिए कि नेशनल इनकम एक हजार करोड़ है और इसमें से मैंने क्या करा आठ सौ करोड़ का मैंने तो खैर नहीं, हमारे कंट्री में, हमारे इकोनॉमी में कंजम्पशन कितना हुआ, आठ सौ करोड़ का हुआ। तो अगर आप देखेंगे पूरा पूरा डिवाइड करेंगे अगर आप, तो क्या आया जीरो पॉइंट एट। जो रिजल्ट आता है ना, इसी को हम क्या बोलते हैं, क्वोशेंट बोलते हैं। रिजल्ट को क्या बोलते हैं हम, क्वोशेंट बोलते हैं। आपने समझा नहीं, छोटे से सवाल देखो जैसे टेन टू, तो क्या कहते हैं, दो पंचे दस, ये हो गया ना आपका, याद है। ये क्या होता है, डिवाइजर, ये क्या होता है आपका डिविडेंड, यहाँ पे क्या होता है रिमाइंडर, ये क्या होता है क्वोशंट, जो आपका रिजल्ट होता है। तो यहाँ पर ये आपकी थ्योरी में यही कह रहा है, क्या कह रहा है कि एपीसी और average propensity to consume refer to the ratio of the consumption over income, consumption का रेशियो इनकम के साथ में। The quotient which is the obtained by dividing the total consumption expenditure by total income, इसको डिवाइड करने का जो रिजल्ट आएगा, मतलब जो क्वोशंट आएगा वो हमारा क्या होगा, dividing the consumption expenditure by the total income is called average propensity to consume. This means it is the part of the total income which is the spent on consumption of goods. Basically क्या है, मैंने अभी आपको एग्जांपल लेके समझाया यहाँ पर कि मान लीजिए हमारे देश की नेशनल इनकम बनती है कितनी, 1000 करोड़, और कंजम्पशन हमारी इकोनॉमी में कितना हुआ, हमारी इकोनॉमी में कंजम्पशन हुआ 800 करोड़। तो मैं जो मेरा कंजम्पशन है वो मेरी इनकम का कितना पोर्शन है, अगर हम देखेंगे तो 0.8 पोर्शन है, 0.8 टाइम्स कंजम्पशन हो रहा है मेरे इनकम का। तो आप अपने, आप नेशनल इनकम का कितना कंजम्पशन कर लेती है कंट्री, उस चीज को हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं APC, average propensity to consume कहते हैं, और इसको हम क्वोशंट बोलेंगे जो डिवाइड करने के बाद रिजल्ट आया हमारे पास में। अगर आप इसको परसेंटेज में जानना चाहते हैं तो बस एक काम करना होगा आपको, क्या करना होगा, अगर आपको परसेंटेज में जानना है तो क्या करेंगे, जो आपका एपीसी है इसको 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये 80%। इसका मतलब क्या है कि जितना हमारा जीडीपी होता है, जितना हमारा नेशनल इनकम होता है, उसका 80% हम कंजम्पशन पर एक्सपेंस कर देते हैं। इसका मतलब आप ये भी समझ सकते हो कि एक्सपेंडिचर ऑन कंजम्पशन मतलब expenditure on final goods and services, इसका मतलब है कि जितना हमारा जीडीपी होता है उसका 80% पैसा वापस फर्मों को मिल जाता है, वापस रिटर्न हो जाता है। 20% पैसा क्या होता है वो हमारे पास में बच जाता है नेशनल इनकम का। अब वो भी किसी न किसी वे में इंडस्ट्री को वापस रिटर्न होता है। आपने सर्कुलर फ्लो आपको मैंने पहले पढ़ा दिया है। अब जो पैसा मेरा बचा मैं क्या करूंगा, उस पैसे को बैंक में रखूंगा और बैंक से फर्म क्या करेगी, रेट ऑफ इंटरेस्ट उठा के ले जाएगी वापस। मेरी बात समझे नहीं समझे? तो पैसा ऐसे ही सर्कुलर होता रहता है, घूमता रहता है। फर्म पे पैसा है, उसने क्या करा, हमें दिया, हमने क्या करा, उसकी चीज खरीद के वापस उसको कर दिया। जो पैसा बचा लिया वो बैंक में रख दिया, और उसने क्या करा, बैंक से एज अ लोन, मतलब कैपिटल मार्केट कहते हैं ना, वहां से एज अ लोन बैंक ले जाती है पैसा। फिर वो पैसा क्या करेगी फर्म, फिर वेजेस देगी, सैलरी देगी, इंटरेस्ट देगी, रेंट देगी, प्रॉफिट करेगी, मतलब इस वे में एक्सपेंड करेगी, फिर ये पैसा वापस रिटर्न फर्म को मिल जाएगा। तो इसी तरीके से फर्म काम करते रहते हैं और हमारे देश में गुड्स एंड सर्विसेज का फ्लो मेंटेन रहता है, चलता रहता है और सबकी जो है जरूरत आवश्यकता पूरी होती रहती है। बात समझे या नहीं समझे? भाई खेल समझ रहे हो क्या खेल है? पैसा तो एक माध्यम है ना घुमाने का, पैसा सिर्फ एक मीडियम है जिससे कि लोग काम में लगे रहें और गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन होता रहे। घर बैठे बैठे आपको पिज्जा आ जाए, समझे नहीं समझे? क्लियर है? आपको साबुन मिल जाए, आपको जूते मिल जाए, कपड़े मिल जाए, पानी आपको पीने के लिए मिल जाए, ये सारी व्यवस्था आपके लिए हो जाएगी सिर्फ किसके मीडियम से, मनी के मीडियम से। और मनी इस तरीके से घूमता रहता है और सभी लोग काम में लगे रहते हैं और सभी लोगों के कंट्रीब्यूशन से गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन चलता रहता है। और वो जितना ज्यादा प्रोडक्शन होगा उसके प्राइसेस उतने लो होंगे, वो उतने ज्यादा लोगों तक उसका जो है फ्लो होगा और लोगों की लाइफ जो है इजी और कन्वीनियंट होगी और मतलब कि, अ, क्वालिटी ऑफ लिविंग इंप्रूव होगा। इसी को हम कहते हैं इकोनॉमिक ग्रोथ हो रही है। बात समझे नहीं समझे? उन्नीस सौ सैंतालीस और अड़तालीस और पचास या पचपन की हमारी इकोनॉमी को देखने का मतलब होता है कि आप वहां पर जो हमारे परदादा वगैरह थे उनके जीने का जो लिविंग स्टैंडर्ड था उस तरीके को जरा झांक के देखिए कि वो किस तरीके से जीते थे और आज अपने जीवन को आप देखिएगा किस तरीके से जीते हैं। तो अब आपके पास में ज्यादा सुविधाएं हैं, इसका मतलब इकोनॉमिक ग्रोथ हुई है, इसी को इकोनॉमी कहते हैं। बात समझे इकोनॉमिक ग्रोथ का मतलब क्या है, क्लियर है? तो खैर, तो यहां पर हम ये पता लगाते हैं कि हमारे इनकम में, हमारे इकोनॉमी में से कितना कंजम्पशन हो रहा है। इस चीज को पता करने के लिए हम किसका यूज करते हैं, एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम का यूज करते हैं कि नेशनल इनकम का कितना पोर्शन कंजम्पशन पे जा रहा है। तो ये मेरे पास में जीरो पॉइंट एट जो कि परसेंटेज में एट्टी परसेंट, साफ साफ इसका मतलब है कि जो नेशनल इनकम है उसका अस्सी परसेंट हमारा क्या है, हम कंजम्पशन पर एक्सपेंस करते हैं। तो ये वही बात कर रहा है। और एवरेज प्रोपेंसिटी टू सेव क्या होता है, अब वहीं पर देखिएगा मेरी इनकम तो वही है, मेरी इनकम तो वही, देखिए वही सारी बातें हैं, बट कोई बात नहीं, एक बार मैं बता देता हूं आपको। ये वाई है और कंजम्पशन मेरे पास में अगर आठ सौ हुआ तो बताइए जरा सेविंग कितना हुआ होगा, दो सौ। तो जिस तरीके से कंजम्पशन के बारे में हम जानते हैं कि मेरा कंजम्पशन मेरे नेशनल इनकम का कितना टाइम्स है, उसी तरीके से अगर आप ये जानेंगे कि मेरी सेविंग नेशनल इनकम का कितना टाइम्स है, मेरी सेविंग, मेरी सेविंग मतलब कि इकोनॉमी की सेविंग नेशनल इनकम कितना टाइम्स है, क्लियर है जी? तो ये बेसिकली किसको रिप्रेजेंट करेगा, एपीएस को। तो एपीएस इक्वल्स टू क्या जाएगा, सेविंग नेशनल इनकम का कितना टाइम्स है, तो एपीएस इक्वल्स टू zero point two. Clear है? एवरेज प्रोपेंसिटी टू सेव हो जाता है ये। जब कंजम्पशन को कंपेयर करते हैं अपने नेशनल इनकम से तो वो एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम हो जाता है, और जब आप अपने सेविंग को कंपेयर करते हैं नेशनल इनकम से तो वो एवरेज प्रोपेंसिटी टू सेव हो जाता है। और ऑब्वियसली दोनों को अगर आप एक चीज देखेंगे, क्या परसेंटेज अगर आप निकालेंगे इसको परसेंटेज में, तो क्या हो जाएगा, zero point two multiply by hundred, तो क्या आएगा ट्वेंटी परसेंट। मेरी बात समझे? और अगर आप दोनों को ऐड करेंगे, बीस परसेंट ये, अस्सी परसेंट ये, तो क्या बनेगा, सौ परसेंट। नेशनल इनकम को रिप्रेजेंट करेगा ना, क्योंकि कोई भी चीज टोटल कितनी होती है, सौ परसेंट होती है ना, अस्सी परसेंट यहां, तो फिर बीस परसेंट सेविंग में चला गया तो पूरा इनकम पता लग जाएगा ना आपको, सौ परसेंट इनकम है। या फिर आप एक बात और कह सकते हो, क्या रिलेशन की बात कह रहा है, तो यहीं से आप एक चीज रिलेशन निकाल सकते हो। क्या रिलेशन निकाल सकते हो आप, एपीसी प्लस APS equals to one लिख सकते हैं इस बात को रिलेशंस में। आइए अब बात किसी कर रहा है, दो टर्म्स क्लियर है आपको, फॉर्मूला क्लियर है आपको, वही बात कह रहा है कि it's refer to the ratio the saving over the income. वही बात है, रिपीट करने वाली बात है। देखिएगा रट्टा ऐसे रट्टा मारने के लिए मत बैठो, फॉर्मूला दिमाग में बैठ जाता है, फॉर्मूला आपको पता है। एक बार किस लिखते कैसे, रेशियो लिख दो, वही बात इसमें लिख देना। वो क्वेश्चन तैयार करो, डेली अपने क्वेश्चंस को रेडी करो नॉलेज के ब्याह पर। आप बैठ के लर्न करने पर लग गए तो वो खैर ना तो आपकी एज है लर्न करने रट्टा मारने वाली, और ना ही आपको वो करना भी चाहिए। अब मैं बात करता हूं यहां पर मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम की और मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव की। मैं इसी एग्जांपल को कंटिन्यू करूंगा। देखिएगा यहां पर मेरे पास में, मेरे पास में नेशनल इनकम, कंजम्पशन और मैं सेविंग की बात करता हूं। तो नेशनल इनकम मेरा कितना है, वन थाउजेंड करोड़ है, और कंजम्पशन कितना है मेरे पास में, आठ सौ करोड़ है, और सेविंग कितनी है, दो सौ करोड़ है। क्लियर है जी? अगर मेरे नेशनल इनकम में कोई चेंजेस आ जाए, नेशनल इनकम मैं मान लेता हूं चलो पंद्रह सौ करोड़ हो गया, देश की राष्ट्रीय आय बढ़ती रहती है। क्लियर है? हर बार हर इकोनॉमी कोशिश करती है कि देश की राष्ट्रीय आय बढ़ जाए। क्लियर है? देश की राष्ट्रीय आय बढ़ने का मतलब क्या होता है, पहले से ज्यादा गुड्स एंड सर्विसेज का फ्लो हुआ है, मतलब पहले से लोग ज्यादा कंफर्ट जोन में जाएंगे। लेकिन जब जनसंख्या बढ़ती है ना, तो राष्ट्रीय आय का बढ़ना ना बढ़ना सब बराबर हो जाता है। सबसे पहले जरूरत क्या है, जनसंख्या को कंट्रोल करना, इतनी पॉपुलेशन नहीं होनी चाहिए। खैर हमारे जैसे दे, हमारे देश में बहुत पॉपुलेशन है, बहुत गुर्बत की जिंदगी जी रहे हैं, पर ये नहीं कह रहा कि भैया भूखे मर रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है भैया, ऐशो आराम से रह रहे हैं। देखिए अगर किसी को भगवान में भरोसा नहीं है ना, वो हमारे देश में आ जाए। यहाँ पे वो लोग भी जो ये कोई काम नहीं करते वो भी ऐशो आराम से खा रहे हैं, जिंदगी पूरे मजे से जा रही है, मॉल में शॉपिंग वॉपिंग सब कुछ। हमारे कंट्री में ऐसा है। तो हमारी कंट्री में तो यही है कि भगवान का बहुत बड़ा जो है आशीर्वाद है, लोग मेहनत भी करते हैं, ऐसी बात नहीं है। हाँ जी, पंद्रह सौ रुपए हमारा क्या है, इनकम है। अब बच्चे यहां पर हम बात करते हैं कि आ, अब देखिए अगर आपकी इनकम बढ़ेगी, चेंज इन इनकम कितना आया, चेंज इन इनकम कितना आया आपका पांच सौ। अगर आपके इनकम में चेंज आएगा तो क्या आपके कंजम्पशन में चेंज नहीं आएगा? देखिए केन्स क्या कहते हैं उसकी बात समझिएगा, अगले थ्योरी में वही है। केन्स ये कहते हैं, खैर पॉसिबिलिटीज तो कुछ भी हो सकता है, पॉसिबल में हो सकता है कि भैया कि कुछ पांच सौ रुपए जो इनकम बढ़े, अगले ने क्या करा, सारा का सारा जाकर के बैंक में रखाया, पांच सौ जो इनकम बढ़ी उसने कुछ कंजम्पशन में चेंज ही नहीं करा और सीधा सेविंग में देके मारा उसने सात सौ। कुछ ऐसे कंजूस लोग हैं। बट मैं यहाँ पर कुछ इंडिविजुअल के ऊपर स्टडी नहीं है भैया, प्रिंसिपल ऑफ macro economics नहीं है, ये macro economics है या aggregate के ऊपर स्टडी है। मैं नेशनल इनकम की बात कर रहा हूं, नेशनल कंजम्पशन की बात कर रहा हूं, नेशनल सेविंग की बात कर रहा हूं। बात समझे नहीं समझे? अब एक के ऐसे कर देने से इसका मतलब थोड़े क्या पूरे नेशनल में जो चेंज इन कंजम्पशन होगा वो जीरो हो जाएगा, वो तो नहीं होगा ना। पहले मेरी बात समझिएगा, एक चीज की कीमत बढ़ी, जनरली लॉ ऑफ डिमांड क्या कहता है कि डिमांड क्या होगी, कम होगी। प्राइस बढ़ी, डिमांड क्या होगी? कम होगी। लॉ ऑफ डिमांड कहता है, बट एक क्या कहता है, नहीं होगी, मैं इस डिमांड ज्यादा करूंगा, तो एक ही कर देने से मार्केट डिमांड थोड़ी बढ़ जाएगी, ऑल ओवर मार्केट डिमांड क्या हो जाएगी उस कमोडिटी की, कम होगी ना। तो इसीलिए यहां पर कि डेल्टा वाई की अगर मैं बात करता हूं कि पांच सौ रुपए इनकम में चेंज आया, तो सबसे पहले आप ऐसा मत सोचिए कि सारा का सारा सेविंग में ट्रांसफर हो जाएगा। एक इंडिविजुअल ऐसा कर सकता है, बट नेशनल इनकम के पर्सपेक्टिव से सोचे कि मैक्सिमम लोग ये करते हैं कि जब भी उसकी नेशनल इनकम बढ़ती है तो कंजम्पशन में भी उसका चीज पोर्शन जाता है। इसलिए केन्स क्या कहते हैं, केन्स ये कहते हैं कि जो इनकम में चेंज आता है वो सारा का सारा सेविंग में ट्रांसफर नहीं हो सकता है। इसका मतलब केन्स ये कहते हैं कि कभी भी डेल्टा सी जीरो नहीं हो सकता है। केन्स इसलिए कहते हैं कि जब डेल्टा सी जीरो नहीं होगा तो एक होता है हमारा एमपीसी। एमपीसी का मतलब क्या होता है? एमपीसी का मतलब ये नहीं है कि मेरा कंजम्पशन मेरे इनकम का कितना है, बिल्कुल नहीं, वो तो हमारा एपीसी था। एमपीसी का मतलब होता है कि मेरे इनकम में जो मेरे कंजम्पशन में चेंज आया, ये चेंज कंजम्पशन नहीं, कंजम्पशन जो चेंज आया, इनकम का नहीं, इनकम में जो चेंज आया उसका कितना टाइम्स है, ये चेंज चेंज के बीच में कंपेयर करता है। तो क्या आ गया, जीरो। ये क्या बताता है MPC basically, delta C upon delta Y. तो यहां पर क्या हुआ, जीरो अपॉन डेल्टा वाई, मतलब एमपीसी की वैल्यू जीरो। क्या कभी पॉसिबल है? केन्स कहता है कभी भी ये चीज पॉसिबल नहीं हो सकती है कि इनकम में अगर चेंज आए और कोई कंजम्पशन में चेंज ना करे, मतलब कि नेशनल कंजम्पशन में चेंज ना आए, ऐसा कभी भी नहीं हो सकता है। इसलिए केन्स कहते हैं कि एमपीसी जो है ना, एमपीसी ऑलवेज जीरो से ग्रेटर होता है, कभी भी जीरो नहीं होता। ये बात समझ में आपको आई क्या है? पहले आपको एमपीसी समझ में आया क्या है? चलिए केन्स, मान लीजिए इसमें से मैं क्या करता हूं, दो सौ यहां डाल देते हैं, मेरा कंजम्पशन कितने का हो रहा है, हजार का। क्लियर है जी, बात समझे? और बाकी तीन सौ बचे ना, यहां डाल देता हूं, सेविंग कितनी हो रही है, पांच। क्लियर है जी। अब एमपीसी क्या कहता है, एमपीसी कि जो मेरे कंजम्पशन में चेंज आया, मेरे इनकम में चेंज का कितना टाइम्स है। तो कंजम्पशन में कितना चेंज आया, दो सौ, और मेरे इनकम में कितना चेंज आया, पांच सौ। तो कितना टाइम से, जीरो पॉइंट फोर, मतलब जितना भी मेरे नेशनल इनकम में चेंज आएगा उसका जीरो पॉइंट फोर, मतलब कि अप्रोक्सीमेट फोर्टी परसेंट कंजम्पशन पे ट्रांसफर हो जाएगा। बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है, ये चीज समझ पाए आप? तो यहीं पर हमारे पास में एक और फिगर है, क्या है, एक होता है एमपीएस। ये कहता है कि सेविंग में कितना चेंज आया, सेविंग में कितना चेंज आया, delta S upon delta Y. तो सेविंग में कितना चेंज आया, तीन सौ और पांच सौ, zero point six. बात समझे या नहीं समझे? तो क्या नजर आ रहा है, MPC plus MPS equals to क्या होगा, वन होगा। पहले आपको समझ में आया मार्जिनल का मतलब क्या होता है? Marginal propensity to consume, basically change in income का चेंज इन कंजम्पशन से रिलेशन देखते हैं और चेंज इन सेविंग का चेंज इन इनकम से रिलेशन देखते हैं, तो उसको हम मार्जिनल बोलते हैं। अगर हम चेंज को ना ऑब्जर्व करके पूरा पूरा कंजम्पशन का पूरा पूरा इनकम से कंपेयर करते हैं तो एवरेज हो जाता है। बात समझे या नहीं समझे? अब सवाल यहाँ पर क्या है कि केन्स, केन्स ने अपनी थ्योरी दी थी, क्या एमपीसी जीरो आने का क्या मतलब है बताओ जरा। एमपीसी जीरो आने का मतलब तो भैया तभी पॉसिबल है ना, delta C upon delta Y. Zero कब आता है? जब न्यूमरेटर जीरो होता है। भाई गणित समझते हैं, एमपीसी जीरो, एमपीसी, एमपीसी का मतलब क्या है? Delta C upon delta Y. Zero कब आएगा? When delta C equals to zero. तो क्या पॉसिबल है कि इनकम में चेंज आया और कंजम्पशन में कोई चेंज ही नहीं आया, change in consumption is zero? Possible है? जब भी इनकम में चेंज आता है तो लोग कंजम्पशन को भी बढ़ाते हैं, डायरेक्टली रिलेट होता है। जैसे जैसे आय बढ़ेगी ना वैसे वैसे आपका कंजम्पशन भी बढ़ेगा, आय कम होगी कंजम्पशन कम होगा, तो चेंज आता है कंजम्पशन में। ये क्या कहता है? एमपीसी मतलब कि delta C by delta Y zero इस चीज को रिप्रेजेंट कर रहा है कि डेल्टा सी जीरो है, और डेल्टा सी कभी जीरो केन्स के अकॉर्डिंग, केन्स ने कहा है कि जनरली ऐसा कभी भी देखने को नहीं मिलता है कि आपका जो इनकम में चेंज आया वो सारा का सारा सेविंग में ट्रांसफर हो गया और आपका कंजम्पशन में कोई चेंज नहीं आया, डेल्टा आपके सी जीरो मतलब कि एमपीसी इक्वल्स टू जीरो। तो केन्स इस बात से एग्री नहीं करता है कि एमपीसी कभी जीरो होता है। मेरी बात समझे नहीं समझे? कभी भी ऐसा नहीं होता है। चलिए एमपीएस मतलब कि क्या हो गया? Delta S upon delta Y. One का मतलब क्या हो गया? वन का मतलब क्या है? वन किस केस में आता है बताओ? जब नोमिनेटर डिनोमिनेटर इक्वल होते हैं सही वन होता है ना। तो क्या इनकम में जितना चेंज आया क्या सारा का सारा सेविंग में जा सकता है? हाँ जा, जाएगा सारा सारा। इसका मतलब ये ना जितना इनकम में चेंज आया सारा सेविंग में चला गया, मतलब कंजम्पशन कुछ करा ही नहीं। ऐसा होता है क्या? वही बात रिपीट कर रहा है। तो इसलिए कभी भी ये ऐसा नहीं होता है, तो कभी भी एमपीएस की वैल्यू वन भी नहीं होती है। मेरी बात समझे ही नहीं समझे? या फिर आप कह सकते हो एमपीएस भी जीरो नहीं होती है। क्या एमपीएस जीरो हो सकती है? एमपीएस जीरो मतलब क्या हुआ? Delta S upon delta Y equals to zero का मतलब क्या हुआ? Delta S equals to zero. इसका मतलब क्या हुआ? इनकम में चेंज आया और आपने सेविंग में चेंज ही नहीं करा, सारा सारा खा गए। ऐसा होता है?
नेशनल इनकम की बात कर रहा हूं, इंडिविजुअल इनकम, इंडिविजुअल की बात नहीं कर रहा। राष्ट्रीय आय बढ़ेगा, राष्ट्रीय आय अगर हमारा बढ़ा, नेशनल इनकम बढ़ा, तो क्या हमारे देश का कंजम्पशन नहीं बढ़ेगा? एक दो ऐसा नहीं कर पाए शायद, बट ऑल ओवर पूरे कंट्री के लेवल पे सोचोगे तो क्या हमारा कंजम्पशन बढ़ेगा नहीं बढ़ेगा? सारा सेविंग में जाएगा? कभी भी ऐसा नहीं होगा। तो ये जो है ना, कभी भी इनमें से कोई भी वैल्यू नहीं तो वन होती है और ना ही जीरो होती है। एमपीएस इक्वल्स टू वन का मतलब क्या हुआ? वही वाली बात होगी ना, वही। खैर एमपीसी वन की वन का मतलब क्या हुआ? एमपीसी जीरो गया ना, ये वन, कि जितना इनकम में चेंज आया सारा कंजम्पशन पे डाल दिया, ऐसा भी नहीं होता है। मेरी बात समझे? तो कुल मिलाकर के इन दोनों में से कोई भी ना तो जीरो होता है ना ही वन होता है, बट दोनों का सम वन होता है, तो इसलिए इसकी वैल्यू किसके, इसके बिटवीन लाई करती है। ये कौन कहता है? केन्स कहते हैं। क्या केन्स का कहना क्या है? सिंपल सी बात है, समझिएगा। इनकम में जब चेंज आएगा तो भैया उस चेंज इनकम का कुछ पोर्शन कंजम्पशन पे भी जाएगा, कुछ पोर्शन सेविंग पे भी जाएगा। नहीं समझे मेरी बात? अगर इनकम में जो चेंज आया सारा कंजम्पशन में चला गया, वो केन्स क्या कहते हैं? सिंपल सी बात कहते हैं, सिंपल सी बात समझ सुन लीजिए, इतना न्यूमेरिकल में जाने की नीड नहीं है, सिंपल सी बात समझिएगा। भैया मेरी आय बढ़ेगी ना तो मैं तो कुछ अपना कंजम्पशन भी बढ़ाऊंगा और सेविंग भी बढ़ाऊंगा, ऐसा होगा। ऐसा नहीं होगा कि इनकम बढ़ी और सा, सारा का सारा बढ़ा हुआ पैसा मैंने सेविंग में डाल दिया, कंजम्पशन में कोई चेंज ही नहीं आया, मतलब एमपीसी जीरो, ऐसा कभी नहीं होगा। केन्स कहते हैं ऐसा कभी नहीं होगा कि इनकम में चेंज आया और सारा का सारा मैंने कंजम्पशन में चेंज कर दिया, सेविंग जीरो, सेविंग में चेंज जीरो। तो केन्स ये कहते हैं कि इनकम में कभी भी नेशनल इनकम में चेंज आएगा तो उसका हमारे जो है नेशनल कंजम्पशन में भी चेंज देखने को मिलेगा और नेशनल सेविंग में भी चेंज देखने को मिलेगा, दोनों में डायरेक्ट रिलेशन मिलेंगे। बात समझे नहीं समझे? क्लियर है? तो ये मेरे पास में क्या था, ये मेरे पास में एमपीसी और एमपीएस की वैल्यू वन होती है और ये जीरो नहीं होते, और केन्स की ऐसा कहता है केन्स के अकॉर्डिंग कभी भी जीरो नहीं होता है। पर जब न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे ना तो वहां पर किसी की वैल्यू जीरो वूरो दे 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 तो कोई बात नहीं, आप उसको एज न्यूमेरिकल में उतना थ्योरी में जाकर के नहीं, आप उसको सॉल्व कर देना अपना, ठीक है। हाँ जी, क्या कहते हैं ये? Marginal propensity to consume. The part of increase in income which is spent on consumption is called marginal propensity to consume. जो इनकम में चेंज आया, जो इंक्रीज हुआ, उसका पार्ट अगर आप कंजम्पशन में खर्च करते हो तो उसको कहते हैं। In other word, marginal propensity to consume refer to the ratio of the change in the consumption to change in income. समझ में आया आपको? वही बातें हैं जो पढ़ाया गया है आपको, वही सब है, कुछ नया है नहीं, लैंग्वेज भी आसानी है। MPS same, marginal propensity to save means the part of the change in income which is the saved. In other words, change in the saving divided by change in income. The sum of APC and APS is always one. और ये कुछ इक्वेशन बना दिया वहीं से, वन में से आप एक चीज को माइनस करोगे दूसरा मिल जाएगा ना।
भाई वन में से अगर आप एपीसी माइनस करोगे एपीएस, वन में से एपीएस माइनस करोगे तो एपीसी। आगे, however the value of APC can be negative when the consumption expenditure becomes the higher than, uh, income. मैं मार्जिनल की बात नहीं कर रहा, जो मैं जीरो और वन के बिटवीन बात कर रहा था मार्जिनल की बात कर रहा था। बात समझे ही नहीं समझे? किसकी बात कर रहा था मैं? मार्जिनल की। मैं यहां पर बात करता हूं एपीसी की। मैंने खैर पहले ही सारे पॉइंट्स डाल दिए हैं पढ़ाते वक्त में। क्या कह रहा है? However the value of APC can be negative. APS की वैल्यू नेगेटिव हो सकती है? बताइए जरा, एपीएस क्या नेगेटिव हो सकती है? सवाल है। बस पहले अपने आप आंसर देखो, रट्टा मार के जाओगे नहीं, आपको कैसे पता होगी नहीं होगी। ऐसा करते हैं, फॉर्मूला लिखते हैं। फॉर्मूला क्या है? ये फॉर्मूला है। नेगेटिव किस केस में आएगा? जब न्यूमरेटर नेगेटिव होगा, क्योंकि भैया इनकम तो नेगेटिव कभी हो नहीं सकती ना। ऐसा होता है कि महीने में घर बैठे हो, कहीं किसी को लॉकडाउन में ऐसा हुआ, किसी को पैसे देने जा रहे हो, भाई मैं घर बैठा हूं तू ले ले पैसे, तनख्वाह, या तो जीरो सकती है इनकम आपकी। तो मतलब कि यहाँ पर ये तब पॉसिबल है जब सेविंग नेगेटिव हो। अब बताओ क्या सेविंग नेगेटिव हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है, हो सकती है सेविंग नेगेटिव। लॉकडाउन के समय में, आज के समय में पाकिस्तान की सेविंग नेगेटिव नहीं है। पाकिस्तान कहाँ से वो उसका हो क्या रहा है, जितनी उसकी इनकम है उससे ज्यादा कंजम्पशन कर रहा है, नहीं कर रहा है वो, इनकम बहुत कम है उसकी। आज पाकिस्तान अपनी पुरानी सेविंग को यूज कर रहा है या फिर लोन पे आज है। तो यहाँ पर मैं पूरे नेशनल की बात कर रहा हूँ, मैं किसी इंडिविजुअल की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं पूरे कंट्री का एग्जांपल दे रहा हूँ, पाकिस्तान। क्लियर है? उसका आज जो सेविंग वो क्या है, नेगेटिव है, या तो पुरानी सेविंग में से अपना गुजारा कर रहा है या तो लोन लेके कर रहा है। तो वहां पर आपके पास में यस एपीएस जो है आपका नेगेटिव हो सकता है। क्लियर है जी, बात समझे? क्लियर है ना? बट हमेशा क्या रहेगा, एपीएस आपका लेस देन वन रहेगा। एपीएस के बारे में बस इतनी सी बात समझ लीजिएगा, लेस देन वन रहेगा, जीरो जीरो नेगेटिव नेगेटिव सब जाएगा। वन क्यों भाई? वन का मतलब आपका क्या हो गया, सेविंग और इनकम बराबर। अहो खाया कुछ भी नहीं, जितना कमाया सारा सेविंग, मैं जितनी नेशनल इनकम है सारी सेविंग में चली गई, न, पूरे नेशनल ने कुछ कंजम्पशन ही नहीं करा। वन का मतलब तो ये हो गया ना, एस इक्वल्स टू वाई, तो कहीं पॉसिबल है क्या? तो इसलिए वन कभी नहीं हो सकता, वन से लेस होगा। बात समझे या नहीं समझे? तो ये वही बात कह रहा है, However, the value of APS can be negative when the consumption expenditure becomes higher than the income, obviously. Clear है ना? Example, income, uh, the 1000 and expenditure is the 1300, the savings minus 3. हो सकती है ना वैल्यू, समझे या नहीं समझे? The sum of the MPC and MPS is equal to unity, मतलब 1 के इक्वल होता है। It can be proved with the help of the following equation.
ठीक है जी, वो इक्वेशन बना दिया C equals to S Y और सबको वाई से डिवाइड कर दिया यहाँ पर बोथ साइड। क्लियर है जी। तो अब यहाँ पर मेरे पास में क्या हो गया, C upon Y, C upon Y और इक्वल्स टू वन। तो यह है मेरे पास में ए पी सी और plus A P S equals to one. इसी तरीके से यहाँ पर कर दिया कि जो इन कंजम्पशन में चेंज आता है प्लस जो सेविंग में चेंज आता है वो सबका सब इनकम में चेंज के इक्विवेलेंट होता है, और सबको मैं डेल्टा वाई से डिवाइड कर देता हूं, left side and right side. तो ये क्या हो गया, marginal propensity to consume, marginal propensity to save और इक्वल्स टू क्या आ गया, वन हो गया। क्लियर है जी। तो ये वही बात कर रहा है, the value of MPC is equals to unity when the MPS is zero, since all the income spent on consumption, value of the MPC cannot be greater than one. Clear है, समझ गए आप। अब क्वेश्चन नंबर टू क्या कहते हैं, केन्स, केन्स ने वही बात कही है जो बातें मैं भी आपको बोल रहा था। टेन ईयर्स क्वेश्चन नंबर टू है, ठीक है। Explain the Keynes psychological law of consumption. क्या लॉ ऑफ कंजम्पशन है कि जो इनकम में चेंज आएगा उसका कुछ पोर्शन हम कंजम्पशन में चेंज जरूर करेंगे, बट सारा का सारा जो है इनकम में चेंज कंजम्पशन में ट्रांसफर नहीं करेंगे। तो ये वही बात कहता है, according to Keynes psychological law of the consumption, when the income increase consumption also increase but by less than the increase in income. ऐसा नहीं कि भैया आमदनी आपकी जो है दस हजार रुपए तनख्वाह बढ़ा दी तो इस महीने से आपने बारह हजार कंजम्पशन करना शुरू कर दिया, ज्यादा पहले से ज्यादा, जितनी आमदनी बढ़ी है उससे कम ही कंजम्पशन करते हो। वही बात कह रहा है कि consumption also increase but by less than the increase in income. According to this law there is the tendency on the part of the people to spend on consumption less than the full, uh, increment of income. Hence, this law is called the fundamental law of the consumption. The psychological law of the consumption shows the relationship between the income and consumption pattern that exists among the household sector in an economy. Household में जनरली ऐसा ही होता है। क्लियर है? अब यहाँ पे क्या कहता है, when aggregate income raise, consumption expenditure also raise. ये डायरेक्ट रिलेशन है कि भैया अगर मेरा इनकम बढ़ेगा तो मेरा कंजम्पशन भी बढ़ेगा, but less than, but less किससे, जितनी इनकम बढ़ी है उससे कम बढ़ेगा। The reason behind is that the person's income increase, most of his wants are gradually satisfied, hence less is spent on the consumption after the subsequent level of the increase in their income. देखिएगा ये भी एक टाइम तक ऐसा होता है। अब आज के डेट में मुकेश अंबानी की तनख्वाह बढ़ेगी, इनकम बढ़ेगी, तो उसे कंजम्पशन में कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा। वो थोड़े वो गोलगप्पे खाने चला जाएगा फटाफट, वो खाते हैं यार, नहीं, उसे सब कुछ खाए पिया है पहले से।
तो अब बहुत ही लो पोर्शन शिफ्ट होने लग जाता है एक लेवल पे। अभी आपके तनख्वाह बीस हजार रुपए, इनकम बढ़ेगी, कंजम्पशन बढ़ेगा, शौक थोड़े से पूरे करोगे। फिर तनख्वाह एक लाख हो जाएगी, आप कंजम्पशन फिर से पहले से भी बेटर कर दोगे। आपकी तनख्वाह दस लाख हो जाएगी, अब आप बिजनेसमैन बन गए हो, आपकी तनख्वाह एक करोड़ रुपए, एक तो एक करोड़ रुपए इनकम है, कंजम्पशन फिर बढ़ाओगे, थोड़ा फ्लैट फ्लैट मतलब चीजें आप यूज करोगे लोगे। एक समय पर आप इतने बड़े स्केल पे चले जाओगे कि आपके पचास साठ करोड़ रुपए महीने की आपकी आमदनी हो गई है। उस स्तर पे बताओ आप क्या, क्या बढ़ाओगे, बताओ क्या बढ़ाओगे? तो एक समय ऐसा आएगा कि धीरे धीरे जो है ना, when the aggregate income raise, consumption expenditure also raise. देखिएगा, सुनिएगा, व्हेन aggregate इनकम रेज मतलब कि जब आपके इनकम बढ़ती है तो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर भी बढ़ती है, बट लेस उससे। The person, uh, the reason behind is that the as the person income increase, most of his wants are gradually satisfied. Hence less is spent on consumption after the subsequent level of the increase in their income. एक समय के बाद वो बहुत ही कम पोर्शन खर्च करता है। Increase in level of income is always divided into the spending on saving. Income जब बढ़ता है तो उसको एक पार्ट पे और खर्च करते हैं, कहां पर? सेविंग पे। Increase in income results in, देखिएगा ये मैं सोचेगा मैं दे देख के पढ़ा रहा हूं बेटा, मैं पहले पढ़ा चुका हूं, समझ रहे हो? कहीं वीडियो यूट्यूब पे जाए और मैं सोचूं सर रीड रीड कर देते हैं, ऐसे पढ़ा रहे हैं। मैं पहले पढ़ा चुका हूं, टेन ईयर में आपसे मैच करवा रहा हूं कि जो हमने पढ़ा क्या आप उसको पढ़ पाओगे, समझ पाओगे, क्या आपको लैंग्वेज समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, इसलिए मैं इसको रीड कर रहा हूं, थोड़ा सा रिमाइंड भी करवा रहा हूं मैं, समझे, ताकि टेन ईयर पढ़ने बैठे तो आपको ये सब चीजें समझ में भी आए कि क्या है, कि जो हमने पढ़ा उससे आप इसको जोड़ सक पाओ, रिलेट कर पाओ कि कैसे कैसे आंसर इसमें दिए गए, कैसे पढ़ना है। तो आज की क्लास में इसी चीज पे लगा रहा हूं, बट लेकिन बिल्कुल आपके पेपर में मैं सिंपल से ये बात कहता हूं, प्रिंसिपल ऑफ macro economics आप लोगों ने देखा हुआ है, मैं फिर से इसमें बात कर देता हूं कि आप सिर्फ टेन ईयर पढ़िए, फालतू में अपने आप को मत भटकाइए इधर उधर, ठीक है कि ये किताब वो किताब, सिंपल सा आप टेन ईयर लीजिए। कौन सारी थ्योरी क्लियर करना मेरा काम है कि आपको चीजें रीड कर पाए, समझ पाए, वो सब मैं अलग अलग एग्जाम्पल समझाऊंगा, मैं एक्स्ट्रा कंटेंट से समझाऊंगा। जब आप ये पढ़ोगे तो आपको ये चीजें आसान लगेंगी। जैसे आज आपको एपीसी, एमपीसी ये सब चीजें बहुत ज्यादा आसान लग रही होंगी, तो आप सिर्फ इस पर फोकस कर लीजिए और इससे ज्यादा कुछ पढ़ने की आपको रिक्वायरमेंट नहीं है। और यूट्यूब वालों को मैं फिर से बोलता हूं, भैया मैं आज नहीं समझा रहा हूं, आज मैं बस अब टेन ईयर से उसको कनेक्ट कर रहा हूं जो मैंने अभी तक पढ़ा है, ठीक है जी। How does an increase in wealth affect the Keynes consumption function? भैया केन्स जो एक इकोनॉमिक्स है, ठीक है ना, क्या कहता है, जैसे जैसे वेल्थ बढ़ता है तो वैसे वैसे कंजम्पशन फंक्शन कैसे इफेक्ट होता है। खैर कंजम्पशन फंक्शन क्या होता है जरा बताइए। C equals to C bar plus एमपीसी, यही होता है ना कंजम्पशन फंक्शन। तो कह रहा है कि केन्स ये केन्स के अकॉर्डिंग जब किसी इंसान की संपत्ति बढ़ती चली जाती है तो कंजम्पशन फंक्शन पे क्या इफेक्ट पड़ता है। तो कंजम्पशन अगर मेरे पास में, जैसे मैंने अभी एक छोटी, अभी थोड़ी देर पहले एग्जांपल दिया, आज के टाइम में मान लो मैं बहुत गरीब हूं, मेरे पास अपना मकान नहीं है, सही से पहनने के लिए कपड़े नहीं है, मेरे पास में खाना भी मैं एक टाइम में खा पाता हूँ, तो जैसे मेरी इनकम बढ़ेगी तो सबसे पहले उसका हाईली पोर्शन मेरा कहाँ जाएगा, कंजम्पशन पे चला जाएगा। फटाफट राशन वासन भरवाने भागूंगा मैं, कपड़े वपड़े लेने भाग जाऊंगा, यही होगा ना। फिर मेरी इनकम और बढ़ेगी तो मैं घर बार को लेने की तरफ आगे मूव होऊंगा। लेकिन जब मेरी वेल्थ डेवलप हो जाएगी ऑलमोस्ट, उसके बाद मेरी इनकम बढ़ेगी, तो अब मेरा कंजम्पशन, मैं ये नहीं कह रहा कंजम्पशन में बिल्कुल भी नहीं होगा, सारी इनकम मेरी बची जाएगी, मैं सर पे आकर के देखूंगा क्या करूं इस पैसे का, ऐसा नहीं है, मैं यूज में जब भी लाऊंगा, लेकिन पहले चेंज इन इनकम का जितना पोर्शन मैं कंजम्पशन में डाल दिया करता था, मैं बात रुपीस की नहीं कर रहा हूं, बात समझे ही समझे। आप कहोगे सर पहले दस हजार रुपए तनख्वाह थी, तो आपकी सैलरी जब दस हजार रुपए पहली बार बढ़ी थी तो हमें याद है आपने आठ हजार रुपए सीधा सीधा कंजम्पशन में डाल दिया था। आज आपका जो है आ, एक करोड़ रुपए आपकी आमदनी बढ़ी है और आज आपने क्या करा, एक लाख रुपए कंजम्पशन में डाल दिया। तो भैया आज आप अमीर हो तो आप कंजम्पशन में ज्यादा डाल रहे हो ना, ऐसा क्या है यार, तुम ये देखो ना, पोर्शन देखो ना मेरे इनकम में चेंज का। पहले मैं अपने इनकम में चेंज का मैंने अस्सी परसेंट डाल दिया था, दस हजार में से आठ हजार, अब मैंने एक करोड़ में से एक लाख डाला तो मैंने डाला क्या, टेन परसेंट डाला, दस परसेंट डाला मैंने, नहीं एक परसेंट, सॉरी कितना डाला मैंने, एक परसेंट डाला है। तो अब मैंने कितना डाला यहां पर, एक परसेंट डाला। तो आप अमाउंट से कंपेयर करोगे तो आपको लगेगा मेरा कंजम्पशन बढ़ रहा है, बट आप कंपेयर करो किससे, मेरे इनकम में जो चेंज आया उसका कंजम्पशन में मैंने क्या ट्रांसफर करा है, चेंज इन इनकम का। तो सिर्फ एक परसेंट ही मैंने क्या करा यहाँ पर ट्रांसफर करा। तो इसलिए कहता है जैसे जैसे इंसान पे वेल्थ इंक्रीज होता चला जाता है तो वैसे वैसे उस पर खर्च करने के स्कोप भी कम हो जाते हैं, कि उसके पास में कंजम्पशन पे लाइक फूड वगैरह पे ऐसा कुछ एक्स्ट्रा कंजम्पशन करने के लिए रहता नहीं है, तो उसकी वेल्थ डेवलप होती है एक समय पर। बाकी मेंटेनेंस के लिए भी उसकी सारी, सारी रिक्वायरमेंट उसकी ऑलरेडी फुलफिल रहती है, तो उसके कंजम्पशन पे क्या होता है, खर्च कम होता है। इसलिए अमीर आदमी क्या करते हैं, ये पैसे से पैसे बनाते रहते हैं। कंजम्पशन क्या करेंगे बताओ, पैसा बना, थोड़ा बहुत कंजम्पशन बढ़ाया, बाकी सारा का सारा क्या जाता है इन्वेस्टमेंट, सेविंग। यहाँ जाता नहीं इनका पैसा, स्टॉक एक्सचेंज में डाल दिया, यहाँ डाल दिया, वहां डाल दिया, ये सब उसका कंजम्पशन नहीं है, ये उसका सेविंग है। तो ये वही बात कहता है कि wealth has the direct impact, wealth has the direct impact on the consumption function. The total wealth of a people is considered as an the important determinant of the consumption. Wealth may include shares, bonds. Wealth में क्या-क्या चीजें हो सकती हैं? वेल्थ में संपत्ति, शेयर्स को कह सकते हैं, बॉन्ड्स कह सकते हैं, house, property etcetera. All this influences the consumption decisions of an individual. Owners of such assets do not have the enough preferences for these assets. भैया जो इसके मालिक हैं अब वो दोबारा इसको लेना क्यों चाहेंगे?
जो बॉन्ड्स, शेयर, बिल्डिंग, लैंड, इसके जो मालिक हैं, क्लियर है ना, तो वो इतने प्रेफरेंसेस नहीं देते हैं इस एसेट्स की तरफ। All this influencing the consumption decisions of an individual. Owners of such assets do not have enough preferences for these assets. Hence, their desire to save is less since they already own these assets. People, अब जाहिर सी बात है, जब सब कुछ है, आज के टाइम पर आप क्या करते हो, आप ज्यादा बचाते हो, समझिएगा क्यों आज के टाइम पे आप ज्यादा सेविंग क्यों करते हो, क्योंकि भविष्य में आपको बहुत सारी आपकी इच्छाएं पूरी करनी है। बात समझे ही समझे? तो आपका आज की डेट में आपकी सेविंग ज्यादा है, क्योंकि फ्यूचर में आपको चीजें अरेंज करनी है अपने लिए। बट जब आपके एसेट्स डेवलप हो जाएंगे तो आपकी सेविंग कम हो जाएगी। क्लियर है जी? Owners of such assets do not have the enough preferences for these assets, hence their desire to save is less since they already own these assets. People who do not own assets intend to save more, consume less in the present in order to have the assets in future. Clear है जी? समझ में आया आपको ये? कोई डाउट? क्लियर है? अब यहां पर आपके पास में explain the relationship between the APC and MPC in case of a linear consumption function. Linear consumption function क्या है आपका? खैर मैं एपीसी और एमपीसी ऑलरेडी बता चुका हूं, इसमें मैं रिलेशंस की बात कर देता हूं, मोटा मोटा वो समझ लीजिएगा। कंजम्पशन फंक्शन ये है, क्लियर है, समझे? तो इस केस में एक कंजम्पशन फंक्शन क्या होता है, ये, ये एक इमेजिनरी फंक्शन है, ऐसा रियलिटी से कोई लेना देना है नहीं, ये ज्यादा प्रैक्टिकल नहीं है, ये सिर्फ होता है बी और वाई, मतलब ऑटोनॉमस कंजम्पशन जैसी कोई चीज इसमें होती नहीं है। तो कंजम्पशन फंक्शन दो होते हैं, एक आपके पास में C equals to C bar plus B Y, ये प्रैक्टिकल है कि अगर आपका इनकम का जीरो लेवल भी हुआ तब भी आपका कुछ ना कुछ कंजम्पशन रहेगा। क्लियर है? एक इमेजिनरी है कि भैया इनकम का कितना पोर्शन है कंजम्पशन। बी मींस क्या होता है? एमपीसी। बी मींस क्या होता है? एमपीसी। डायरेक्ट कनेक्ट है, जितनी इनकम होगी बढ़ेगी। मेरा मान लो एमपीसी 0.4 है, बी, मेरी इनकम अगर 100 होगी तो उसका 0.4 निकालो, 1000 होगी तो उसका 0.4 निकालो, तो जितने इनकम बढ़ेगी मेरा कंजम्पशन उतना बढ़ेगा, इनकम कम होगी कंजम्पशन कम होगा। तो डायरेक्ट रिलेट होता है क्या एमपीसी का मेरे इनकम के साथ में। This means that the consumption expenditure varies directly with the level of the income. Consumption expenditure directly किससे मैच करता है? Income. Of the other words, function of the national income. Keynes has forwarded his the on consumption function referred to as the psychological law of the consumption, and it is the following the two. वही कह रहा है consumption varies directly with the level of income. अगर आपका इनकम बढ़ेगा तो कंजम्पशन बढ़ेगा, इनकम कम होगा तो कंजम्पशन कम होगा। The increase in the consumption is less than the increase in income. पर जितने आपके पास में इनकम में चेंज आया उससे कम ही कंजम्पशन में चेंज आएगा। क्लियर है?
Consumption varies the directly but less than the propensity with the level of the income. Keynes used to the important concepts of analyze the consumption function. अब देखिएगा एपीसी के बारे में बता रहे हैं कि एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम क्या होता है। It is defined as the proportion of a country's national income and devoted to consumption. APC के बारे में वही बात कर रहा है, एमपीसी के बारे में वही फॉर्मूला लिख दिया। अब क्या कह रहा है, different from the consumption function, different form of consumption function. Consumption function के दो फॉर्म होते हैं। एक फॉर्म कौन सा बताया मैंने, एक फॉर्म तो आपके पास में होता है C equals to C bar plus MPC और वाई, एक होता है C equals to सिर्फ एमपीसी वाई। दो फॉर्म होते हैं कंजम्पशन फंक्शन के। तो ये कह रहा है different forms of consumption function. तो क्या कहता है, where both APC and MPC remains constant. जब एपीसी और एमपीसी दोनों कांस्टेंट हो, ना तो कभी आपके एपीसी में चेंज आ रहा है और ना ही आपके एमपीसी में चेंज आ रहा है, दोनों में कोई चेंज आपके नहीं आ रहा है। वो किस केस में होता है, वो आपके इस केस में होता है, ये इस केस में C equals to B Y. मैं दिखा देता हूं, यहाँ पर ऑटोनोमस कंजम्पशन है ही नहीं। तो ये मेरे पास में क्या है, मेरे पास में इनकम है जीरो, पचास, सौ, डेढ़ सौ, दो सौ और कंजम्पशन है। मैं यहाँ पर एपीसी निकाल रहा हूं, तो कैसे निकालूंगा, कंजम्पशन डिवाइडेड बाय इनकम, तो कितना आएगा zero point four, consumption divided by income, consumption divided by income, consumption divided by income आ गया। तो मेरा क्या इसमें कोई चेंज आया एपीसी में? एपीसी में चेंज आया बताओ, कोई चेंज आया एपीसी में? एपीसी मेरे कोई भी चेंज नहीं आया। क्या एमपीसी में कोई चेंज आया? Change in income divided by change in consumption, change in income divided by change in consumption, change in income divided by change in consumption, कोई चेंज आया? एमपीसी में भी कोई चेंज नहीं आएगा। तो दोनों कांस्टेंट किस केस में होते हैं? दोनों कांस्टेंट किस केस में होते हैं? Where both APC and MPC remain constant. ना ही तो एपीसी बढ़ रहा है ना ही एमपीसी बढ़ घट रहा है, कांस्टेंट है। किस केस में? जब आपका C equals to B Y, यहाँ ऑटोनोमस कंजम्पशन है ही नहीं। तो ये आपका मतलब जीरो इनकम लेवल पर भी आपका जो है कंजम्पशन, कंजम्पशन फंक्शन है। जीरो इनकम के लेवल पर भी आपका क्या है, कंजम्पशन जीरो है। टच करा हुआ है ना, क्लियर है जी। तो ये जीरो, ये क्या है एमपीसी जीरो पॉइंट फोर वाई, ये कर्व है हमारा। और यहां पर क्या कहता है, where MPC remains constant but APC declines. इस केस में जो हमारा जो ज्यादा क्लोज और प्रैक्टिकल होता है, क्या होता है इसके अंदर, शेड्यूल देखो, इनकम हमारे पास है क्या, जीरो, सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, कंजम्पशन पचास और पचास पचास का गैप लेके चलो, ठीक है। अब यहां पर मैंने मेरा ऑटोनोमस कंजम्पशन है या नहीं है, है जीरो इनकम लेवल पर, तो इसके लिए इनकम ये बना। इसमें क्या होगा, आपका एपीसी रिड्यूस होगा बट आपका एमपीसी कांस्टेंट रहेगा। तो आपका एपीसी और एमपीसी दोनों कांस्टेंट कब होता है? जब ऑटोनोमस कंजम्पशन नहीं होता है। और आपका एपीसी रिड्यूस होता है बट एमपीसी स्टिल कांस्टेंट रहता है। किस केस में? जब आपका ऑटोनोमस कंजम्पशन रहता है इस फंक्शन में। क्लियर है जी? तो hence stands for the consumption, Y is the level of the national income, B stand of the marginal propensity to consume, and A stands for the autonomous minimum level of the consumption. ये A ऑटोनोमस कंजम्पशन को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये उसी चीजों को बता रहा है। ग्राफ के अंदर ये कहां आएंगे? ये जीरो से स्टार्ट नहीं होंगी, ग्राफ के अंदर जीरो से नहीं, थोड़ा ऊपर से स्टार्ट होगी। जीरो इनकम लेवल पर भी कुछ ना कुछ आप कंजम्पशन ए लेवल का कर रहे हो, समझे? क्लियर है? तो सवाल को समझते हैं पहले, सवाल है क्या आपका। Explain the relationship between the APC and MPC. APC और एमपीसी में क्या रिलेशन है in case of the linear consumption function? Linear consumption function के केस में। तो जब लीनियर कंजम्पशन फंक्शन में ऑटोनोमस कंजम्पशन नहीं होगा, जब लीनियर कंजम्पशन फंक्शन में ऑटोनोमस कंजम्पशन नहीं होगा तो दोनों कांस्टेंट रहेंगे। और जब लीनियर कंजम्पशन फंक्शन में ऑटोनोमस कंजम्पशन होगा तो उस केस में एपीसी रिड्यूस होगा बट एमपीसी कांस्टेंट रहेगा, समझे? तो ये वही क्वेश्चन है, explain the relationship between APC and MPC in case of linear consumption function. ठीक है जी। तो सबसे पहले ये उसी चीजों को केन्स ने क्या कहा, क्या ड्राइव करा, इसका फॉर्मूला एपीसी का फॉर्मूला लिख दो, एमपीसी का वही फॉर्मूला जो आपने पहले पढ़ा वही चिपका दो, और उसके बाद आप केस दो ले लो कि different forms of the consumption function के अलग-अलग फॉर्म्स क्या हैं। First form and second form, दो फॉर्म डिस्कस कर दो, इनफ है।